जो लोग OnePlus Pad का वे सब्री से इनतिजार कर रहे हैं, उनके लिए दोस्तों आज मैं इसकी OnePlus Pad की कुछ leaked specification लेके आया हूँ, जो कि दोस्तों almost true आपको देखने को मिल जाएंगी जब OnePlus Pad 7Fab को launch होगा, तो बिना देर की वीडियो को start करते हैं, जानते हैं दोस्तों कि क्या क्या specification आप आपको OnePlus Pad में offer की जाएंगी, तो दोस्तों सुरवात करते हैं, सबसे पहले OnePlus Pad की डिस्पले से, तो दोस्तों डिस्पले के बारे में एक interesting सी information निकल कर आई है, कि यहाँ पर दोस्तों या तो 11 इंचेस की डिस्पले होगी या फिर आपको 11.6 इंचेस की डिस्पले देखने को म अब दोस्तों या पर आपको 11.6 इंचेस की एक 144Hz वाली LCD डिस्पले देखने को मिल जाएगी, अब दोस्तों याँ पर समझादा है इंट्रेस्टिंग यह है कि आपको 144Hz का रिफ्रेस्ट देखने को मिल ला है, तो यार यह किसी भी टाबलेट में अभी तक नहीं दिया गया यहाँ पर आपको काफी insane smoothness देखने को मिलेगी इंटमस आप जब आप टाबलेट में swipe करेंगे या फिर कुछ और games वगरा प्ले करेंगे या फिर कुछ और काम करेंगे, तो काफी smooth यह बन प्लस पैट की यहाँ पर display होने वाली है, बागी बात करें दोस्तों इसकी बैटरी यहाँ पर आपको हो सकता है कि बन प्लस पैट में काफी बड़ा बैटी लाइफ देखने को मिले, तीसरी चीज दोस्तों बन प्लस पैट के प्रोसेसर को निकल कर आ रही है, कि यहाँ पर कोई भी snap brand का प्रोसेसर यूज नहीं होने वाला है, अब दोस्तों यह यह चीज थो लीक्स के अनुसारी ऐसे ख़वर निकल कर आ रही है कि बन प्लस पैट के अंदर आपको डैमन सिटी का 9000 प्रोसेसर देखने को मिल सकता है, जो कि एक फ्लेक्सी पैसोसी है, काफी अचीज पर्फोर्मेंस के साथ आता है, एंडू तु स्कोल भी इसके अप्रोक्स आपको 10 लीक्स के उपर देखने को मिलते हैं, जो कि इंसेन है, काफी यहाँ पर आपको पावफुल प्रोसेसर दिया जाएगा, अब दोस्तो देखते हैं बागी 7Fab को क्या होती है नहीं होती है, बागी बैटरी के और डिस्पले की तो अलमस्ट आफ कंफर्म भी समझीए, बागी दोस्तो यहाँ पर आपको बैक में सिंगल रियर कैमरा देखने को मिल जाएगा, जो कि 13MP का हो सकता है, अभी दोस्तो इसका exact resolution नहीं है, फ्रेंड में यहाँ पर आपको 8MP कैमरा देखने को मिल सकता है, बागी दोस्तो यह फुली मैटल डिजाइन के साथ यहाँ पर आपको Aluminium Alloy कर देखने को मिल सकता है, बैक साइड में और दोस्तो जो फ्रेम होगा वो भी आपको Aluminium का देखने को मिलेगा, इस टेप से यह खबर है निकल कर आ रही है, बागी कुछ और चोटी मोटी चीज़ों की बात करू OnePlus Pad की, तो यहाँ पर आपको SDR 10 Plus का support देखने को मिल ज जाएंगे, तो दोस्तो OnePlus Pad एक काफी किलर टाबलेट होने वाली है, अब दोस्तो इस 7Fab को लोंच है, बागी इससे लेटेट और कुछ न्यूज आती है, तो मैं आपको वीडियो बना कर बता दूँगा, बागी इसकी प्रैजिंग को लेकर अभी कुछ ज़दा क्लियाटी आई नहीं है, जैसी आएगी तो मैं बता दूँगा, लेकिन आप मान के चली 50,000 रुपीस से उपर की सेगमेंट में ये टाबलेट आपको देखने को मिलेगी, बागी दोस्तो अभी इसके स्टैलस बगारा भी इसके साथ कौन सा पैन बगारा यूज होने वाला है, बागी जैसे जो भी न्यूज आती है, मैं आपको बता दूँगा, फिलाल इस वीडियो में इतना ही, I hope दोस्तों अगर आप ऐसी बन प्लस से लेटेड न्यूज देखना चाहते हैं, फिर बन प्लस से लेटेड और टाबलेट से में आप इंटरस रखते हैं, तो प्लीज चौन को स सब्सक्राइब करेगा, थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए,